Hello everyone, welcome to my YouTube channel. मैं सीमा शर्मा आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ साड़ी के कुछ ऐसे हैक्स जो आप लोगों को जानने ज़रूरी हैं अगर आप साड़ी लवर हैं तो, क्योंकि छोटे छोटे जो हैक्स होते हैं आपको साड़ी ड्रैपिंग में काफ़ी हेल्प करते हैं, यानी आपकी जो साड़ी की ड्रैपिंग है काफ़ी अच्छी आती है। बट आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, क्योंकि बीच में कोई ऐसा हैक्स आपसे छूट ना जाए जिससे कि आप साड़ी पहनते हो और मिस कर जाओ वो हैक और साड़ी ड्रैपिंग में प्रॉब्लम आए। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। और इसमें अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। बहुत सारी इन्फॉर्मेशन वीडियो देखने के लिए आप बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें, ताकि सबसे पहले जो मेरी वीडियो अपलोड होगी तो आपके पास पहुंच जाएगी। और आप किसी भी हैक्स या साड़ी ड्रैपिंग या ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन मैं आपके लिए ले आती हूँ तो आपके पास तुरंत पहुंच जाएगी। तो जल्दी से सब्सक्राइब करो और मेरी Gloow touch फैमिली का एक मेंबर बन जाओ। आप इंस्टाग्राम पर भी मुझे फॉलो कर सकते हैं, मेरी इंस्टाग्राम आईडी है at the rate Gloow touch and या मुझसे कुछ पर्सनली कुछ पूछना है तो आप इंस्टाग्राम पर मुझे पर्सनली मैसेज कर सकते हैं, मैं आपके कमेंट का ज़रूर रिप्लाई करूंगी। देर ना करते हुए हम वीडियो देख लेते हैं। Let get started.
Right hand की तरफ से आपको साड़ी इन करना स्टार्ट करना है इस तरीके से, एंड आप अपने जो पेटीकोट का नॉट है उसको छोड़ते हुए एक उंगली का गैप देना है और अपनी साड़ी को इन कर लेना है पेटीकोट में। एंड उसके बाद आप इस तरीके से एक सेफ्टी पिन से पिन अप कर सकते हैं, जिससे आपकी साड़ी पैर के अंदर से निकलती नहीं है और आपकी चलने फिरने में भी आसानी होती है। नेक्स्ट हैक्स में आपको इस तरीके से जब आप पल्लू बना लेते हैं तो आप उसमें एक नीचे की तरफ पिन लगा लें, जिससे कि आप अगर पल्लू पीछे से आगे की तरफ लेके आते हैं तो आपका पल्लू की जो pleats है वो ख़राब नहीं होगी, शोल्डर में अच्छे से पिन अप हो जाती हैं। शोल्डर में जो पल्लू है आपको थोड़ा कंधे से पीछे की तरफ पिन करना है, जिससे कि आपका पल्लू आगे की तरफ गिरेगा नहीं और लुक भी काफ़ी अच्छा है। नेक्स्ट हैक में इस तरीके से आप साइड से साड़ी को लेकर के आते हैं और कर्व में लेके आना है एकदम फिनिशिंग के साथ, और नेवल से दो इंच राइट हैंड की तरफ आपको एक सेफ्टी पिन से पिन अप कर लेना है अच्छी फिटिंग के लिए। नेक्स्ट हैक में आप इस तरीके से साइड की फिटिंग कर लेते हैं और उसके बाद जब आप सेंटर pleats इस तरीके से बनाते हो, आप चौड़ी या पतली अपने चॉइस के अकॉर्डिंग सेंटर pleats बनाते हो। अक्सर सभी के साथ होता है, जब वो सारी pleats बना लेती हैं लेडीज़ तो क्या है जो फर्स्ट pleats है वो साइड की तरफ भागती हुई रहती है, वो अच्छे से सेट नहीं होती है। इसको सेट करने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं ये ऐसी ये वाली जो pleats होती है आपको राइट हैंड की तरफ भागती रहती है। आपको उसको ठीक करने के लिए ऐसे क्या करना है, जब आप सारी pleats को इस तरीके से अरेंज कर लें और उसके बाद से एक या दो pleats आपको इस तरीके से खोल लेनी है। खोलने के बाद थोड़ी सी ज़्यादा चौड़ी आपको pleats बनानी है इस तरीके से। इस तरीके से आप pleats बनाते हो तो वो फर्स्ट pleats आपकी भागती नहीं है। एज it is आप पेटीकोट में इन कर सकते हो।
नेक्स्ट हैक में आप इस तरीके से जब सेंटर pleats बना लें तो और एक पिन से पिन अप कर लें, जिससे कि आप अगर सेंटर pleats को इस तरीके से छोड़ते भी हो तो वो ख़राब नहीं होती हैं, या आपकी हाइट काफ़ी अच्छी है और साड़ी आप थोड़ी सी इन करते हो पेटीकोट में कभी खुल जाती है तो आप as it is centre pleats को अच्छे से पेटीकोट में इन करते हो, इन कर सकते हो दोबारा से। जिनकी हाइट कम है उनकी तो ज़्यादा पार्ट साड़ी का पेटीकोट में इन हो जाता है तो उनके लिए ये प्रॉब्लम नहीं है। और आप इस तरीके से पिन लगा लेते हैं तो pleats काफ़ी अच्छी आती हैं। नेक्स्ट हैक में आपको इस तरीके से जब आप साड़ी बना लेते हो, सेंटर pleats बना लेते हो, उसके बाद से अच्छी फिटिंग के लिए आप पीछे से साड़ी को नीचे की तरफ खींचे इस तरीके, साड़ी की फिनिशिंग काफ़ी अच्छी आती है इस तरीके से। नेक्स्ट हैक में आपको पेटीकोट का जो नॉट है वो राइट हैंड की तरफ हमेशा बांधना है। जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, अगर आपका पेटीकोट ढीला होता है तो आप इस तरीके से थोड़ी सी साड़ी खोलते हुए आप अपने पेटीकोट को टाइट कर सकते हो। अगर टाइट है तो पेटीकोट का नॉट आप ईजिली ढीला कर सकते हो और आपकी साड़ी ख़राब भी नहीं होगी और अच्छे से आप ढीला या टाइट कर सकते हो अपने पेटीकोट को काफ़ी ईजिली। तो इसलिए आपको राइट हैंड की तरफ पेटीकोट का नॉट बांधना चाहिए। नेक्स्ट हैक में अगर आप सेफ्टी पिन यूज़ करते हो तो साड़ी में अब फंस जाती है, साड़ी में ज़्यादा छेद हो जाता है या शोल्डर पर भी आप यूज़ करते हो तो साड़ी में छेद हो जाता है या साड़ी ख़राब होने का डर होता है। इसके लिए आपको इस तरीके से सेफ्टी पिन लेनी है, उसमें आप बटन लगा सकते हैं या आप पेपर या कागज़ वगैरह लेकर के इस तरीके से उसको मोड़कर सेफ्टी पिन में आप लगा लें और उसके बाद आप सेफ्टी पिन को यूज़ कर सकते हैं। जहां आपको साड़ी में यूज़ करना है ईज़िली आप यूज़ कर सकते हैं, साड़ी आपकी ख़राब नहीं होगी सेफ्टी पिन से। नेक्स्ट हैक में अगर आप फ्री पल्लू लेते हो इस तरीके से, सभी को अच्छा लगता है, आजकल फ्री पल्लू लेना काफ़ी ट्रेंड में है। तो एक तो आपको जो पल्लू है ब्लाउज़ में आपको ज़्यादा ऊपर की तरफ चढ़ा करके पिन नहीं लगाना है, आपको थोड़ा पल्लू को थोड़ा सा कंधे पर नीचे की तरफ लेके जाना है, गंद आपकी नेक से काफ़ी दूर पर आप अपने ब्लाउज में पल्लू को अटैच करें, जिससे आपका सामने का लुक काफ़ी अच्छा आता है और फ्री पल्लू भी बहुत अच्छा लगता है। नेक्स्ट हैक में अगर आप फ्री पल्लू ले रहे हैं और आपकी साड़ी बार-बार गिर जाती है, आप संभालने में, आपको संभालने में प्रॉब्लम होती है, तो इसका एक सोल्यूशन है। आप इस तरीके से अपनी साड़ी को रखना चाहते हैं जिससे कि आपका लुक भी अच्छा आए और आप फ्री पल्लू भी ईजिली ले सको, तो इस तरीके से आपको सामने से इस तरीके से pleats बना लेनी।
है। pleats बनाने के बाद आपको कमर के पास क्या करना है, वन बाय वन सारी pleats को इस तरीके से लेते हुए सिर्फ साड़ी की प्लीट्सों में ही आपको एक पिन से अटैच कर लेना है, ब्लाउज से अटैच नहीं करना है। इससे आपका आपका ऑल ओवर लुक जो है काफ़ी अच्छा आता है और आप फ्री पल्लू भी ईजिली ले सकते हो। इस तरीके से आप पल्लू का डिज़ाइन भी अच्छे से शो कर सकते हो, फ्री पल्लू भी ईजिली ले सकते हो। नेक्स्ट हैक में आपको कभी भी साड़ी पहननी है तो फ्लोर से टच होते हुए पहनिए, जैसा कि यहाँ पर मैंने पहना है। आप ओवरऑल लुक मेरा देख सकते हैं कितना अच्छा आया है, जिससे कि आपकी साड़ी ऊंची भी नहीं लगती है और फाइनल लुक भी काफ़ी अच्छा आता है। कभी भी आप साड़ी को इन करते हो, बॉडी को स्ट्रेट रखना है और जब अपनी साड़ी को पहनना स्टार्ट करना है, अपनी कमर को झुका के नहीं देखना है नीचे की तरफ, इससे आपका साड़ी का लुक अच्छा नहीं आता और साड़ी भी छोटी हो जाती है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा फाइनल लुक ये है। आप जिस तरीके से आप देख रहे हैं यहाँ पर मैंने कॉलर वाला ब्लाउज़ पहना हुआ है इस तरीके से और लुक भी चेंज हो गया है। तो आप ऐसी साड़ियों की साथ शिफॉन साड़ी, कॉटन साड़ी, आपकी आ, कोई भी साड़ी का फैब्रिक हो उसके साथ इस तरीके का आप कॉलर वाला ब्लाउज़ जो है अपने लिए सिलेक्ट कर सकते हो। ये आपको लुक काफ़ी अच्छा देता है, ट्रेंडी लुक देता है।
ये Saree Hacks नॉर्मली सभी के साथ ये प्रॉब्लम होती है, इसीलिए मैं ये हैक्स आपके लिए लेके आई हूँ ताकि आपको साड़ी पहनने में कोई प्रॉब्लम ना हो और ड्रैपिंग भी काफ़ी अच्छी हो। वॉचिंग एक बार आप ट्राई करके देख सकते हैं इन हैक्सों को। Thanks for watching, take care, bye bye, love you.